Hello friends, welcome back. I hope all are doing well. Friends, trading करना चाहते हैं एंड उससे पैसे कमाना चाहते हैं तो आप बिल्कुल सही वीडियो देख रहे हैं, बिकॉज मैं आपको बिल्कुल बेसिक से बताऊंगी कि intraday trading कैसे की जाती है और किन-किन बातों का इसमें ध्यान रखा जाता है। तो सबसे पहले फ्रेंड्स, आप अगर intraday trading करना चाहते हैं तो आपको रिक्वायरमेंट होगी डीमैट अकाउंट की। तो सबसे पहले आपको डीमैट अकाउंट अपना ओपन करवाना होगा। ये आप अपनी चॉइस का किसी से भी करवा सकते हैं। आज इस टाइम पे मार्केट में बहुत सारे कॉम्पिटिटर्स हैं। सो फ्रेंड्स, जब आपका डीमैट अकाउंट खुल जाएगा तो आप शेयर खरीद भी सकते हैं और उसे बेच भी सकते हैं। अब आप सब जानना चाहेंगे कि intraday trading क्या होती है। सबसे पहले मैं आपको इसका मीनिंग बताना चाहूँगी कि intraday trading आखिर होती क्या है। फ्रेंड्स, intraday trading होती है जब आप एक दिन में ही, एक दिन के अंदर ही शेयर को खरीदते हैं और उसे बेचते हैं, उसे intraday trading कहते हैं। फ्रेंड्स, इसके बहुत सारे फायदे भी हैं और बहुत सारे नुकसान भी हैं, लेकिन जिसको इसकी अच्छी नॉलेज है वो एक दिन में इतने पैसे अर्न कर सकता है कि उसको जॉब करने की रिक्वायरमेंट भी नहीं होगी और वो एक फुल टाइम ट्रेडर बनके बहुत अच्छा अमाउंट अर्न कर सकता है। तो फ्रेंड्स, मैंने आपको बताया कि आप सेम डे में ही शेयर को खरीदेंगे और सेम डे में ही शेयर को बेचेंगे। इसका मतलब ये है कि जैसे आपको पता है कि आज इस शेयर का प्राइस बढ़ने वाला है तो आपने मॉर्निंग या किसी भी टाइम पे शेयर को एक प्राइस पे खरीद लिया। उसके बाद जैसे ही वो शेयर बढ़ा, जैसे ही उस शेयर का प्राइस इंक्रीज हुआ तो आपने उस शेयर को सेल कर दिया सेम डे पे ही। तो जो भी डिफरेंस होता है वो आपका प्रॉफिट होता है। फ्रेंड्स, इस तरीके से आप सेम डे में ही अच्छा प्रॉफिट अर्न कर सकते हैं। इसको ही intraday trading कहते हैं। एंड फ्रेंड्स, ये न्यूज़ बेस्ड हो सकता है। जैसे किसी शेयर से रिलेटेड कोई बहुत अच्छी न्यूज़ आई है तो आप सबको पता है कि कल इस शेयर में अपर सर्किट लग सकता है, कल ये शेयर भाग सकता है। तो इस अकॉर्डिंग आप नॉलेज लेके न्यूज़ बेस्ड बहुत अच्छा प्रॉफिट intraday trading में अर्न कर सकते हैं। फ्रेंड्स, मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में आपको ज़रूर सिखाऊंगी कि आपने ये कैसे करना है, लेकिन उससे पहले मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में इसके एडवांटेजेस क्या हैं और इसके डिसएडवांटेजेस क्या हैं वो ज़रूर बताऊंगी। तो सबसे पहले अगर आप intraday trading करना चाहते हैं तो एक डीमैट अकाउंट खोल लीजिए। Thank you friends.